राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और भगवान से दुआ भी करता हूँ आप सभी लोग सुखी और संपन्न रहें। तो जैसा किसान भाइयों, आप सभी लोग जानते हैं कि मैं प्रतिदिन एक वीडियो आपके लिए लेकर आता हूँ गायों और भैंसों से संबंधित एक बीमारी और उसके समाधान। इसी कड़ी में आज मैं अगली बीमारी, अगला समाधान लेकर आया हूँ। उससे पहले VP cow lover चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारे वीडियोज़ को देख रहे हो, आप बातों को ग्रहण कर रहे हो, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो किसान भाइयों, आज की बीमारी है बहुत कम शब्दों में आज मैं बताऊंगा, छोटा सा वीडियो बनाऊंगा। हमारी गाय या भैंस की जब डिलीवरी होती है, उसके बाद में पंद्रह दिन तक जानवर कम चारे, कुछ जानवर कम चारा खाते हैं। लोग ये कहते हैं अभी तो गाय ने बच्चा दिया है और पंद्रह दिन तक अभी चारा नहीं खाएगी। नहीं, यहाँ पर हमारी कमी है। कभी-कभी क्या होता है, बैक्टीरिया के कारण या पेटों में कीड़ों के कारण हमारा पशु चारा कम कर देता, चारा नहीं खाता, चारे में अरुचि हो जाती है। तीसरा कारण आता है कोई बीमारी, और उसका मैंने डॉक्टर से हाई फाई इलाज करा दिया, बॉडी में अधिक एंटीबायोटिक्स पहुंच गए हैं, उसके कारण भी जानवर की भूख कम हो जाती है। मेरे प्यारे किसान भाइयों, ये जानवर की भूख कम हो जाएगी, हमारी गाय की भूख कम हो जाएगी, चारा कम खाएगी, तो फिर वो दूध अधिक कहाँ से देगी? तो इसलिए मैं किसी भी प्रकार से आपके पशु की, आपकी गाय की भूख कम हो जाती है, चारा कम खाती है, चारा नहीं खाती है, किसी भी प्रकार से, उसके लिए बहुत छोटा सा सॉल्यूशन लेकर आया हूँ आज आप लोगों के लिए। हमने पहले भी बता दिया आपको कि जितनी भी बीमारियाँ हमारे अंदर, हमारे पशुओं के अंदर तैयार होती हैं, उन बीमारियों का इलाज हमारे 50 किलोमीटर के एरिया में है। 50 किलोमीटर के एरिया में जितनी भी जड़ी बूटियाँ हैं, वनस्पतियाँ हैं, उन्हीं में हमारा ट्रीटमेंट इलाज छुपा हुआ है। बस हम लोग असमर्थ हो जाते हैं तो कहाँ पर सिर्फ उनको पहचान नहीं पाते हैं, उनका प्रैक्टिकल नहीं कर पाते हैं, अच्छी तरीक़ा से उनको प्रयोग नहीं कर पाते हैं अपने पशुओं पर समय पर। बस एकदम कोई सी बीमारी होती है, डॉक्टर को बुलाओ, भूख कम हुई डॉक्टर को बुलाओ, बुखार आया डॉक्टर को बुलाओ। अरे भाई, कुछ तो देख लिया करो, प्रकृति ने हमें बीमारियां दी हैं तो उनका सॉल्यूशन भी हमारे 50 किलोमीटर एरिया की रेंज में ही है।
बस कमी है तो किस चीज़ की, केवल उनको खोजने की। कुछ बुज़ुर्ग लोगों से आप पूछिएगा, उनका एक अनुभव होता है, उनका एक फार्मूला होते हैं। हम हॉस्पिटल में जाते हैं, डॉक्टरों के पास जाते हैं, कभी-कभी हम वहाँ से निराश लौटते हैं और कोई भी हमारा बुज़ुर्ग बंदा, ओल्ड मैन, हमें कोई फार्मूला दे देता है और उससे हम पूरी तरीक़ा से ठीक हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं सोचिएगा कि जड़ी बूटियाँ हैं, वनस्पतियाँ हैं, इनका सॉल्यूशन, समाधान थोड़ा वक्त लेता है, वक्त लेता है। ये बात पूरी तरीके से निराधार है, वक्त नहीं लेता, उसका समय पर और उचित मात्रा में उपयोग की ज़रूरत है, जिसे हम करते नहीं। तो आज मैं वही लेकर आया हूँ, ज़्यादा बकवास नहीं करूँगा, आप लोगों को परेशान भी नहीं करूँगा, अधिक समय आपका लेकर के बस छोटा सा समय लूँगा आपका। किसी भी प्रकार से हमारे पशु को भूख नहीं लगती है, प्यास नहीं लगती है, उसको किस तरीके से हम हल करेंगे। अब सबसे पहले आते हैं हमारे पास, देखिए एक जड़ी बूटी है, ये वनस्पति है जामुन। किसी भी प्रकार की जामुन होनी चाहिए, ये जामुन के पत्ते हैं। हमें 200 ग्राम जामुन के पत्ते इकट्ठे करने हैं, केवल 200 ग्राम जामुन के पत्ते कितने, 200 ग्राम। दूसरी वनस्पति है, इसको हम बोलते हैं अपनी देहाती भाषा में कुंदरू, शुद्ध भाषा में इसकी बेल पहचान लीजिएगा, ये कुंदरू, इसको कुंदरू बोलते हैं। इनके भी 200 ग्राम पत्ते लाइए। और कुंदरू की पहचान बता दूं, इस कुंदरू में इस प्रकार के फल लगते हैं। देखिए इस प्रकार के फल इस कुंदरू की बेल पर लगते हैं, जिससे बच्चे खा भी लेते हैं कभी-कभी और खेला करते हैं इनसे। ये फल लगते हैं इस बेल पर, इससे पहचान सकते हैं आप। 200-200 ग्राम भाई साहब आप जामुन और कुंदरू के पत्ते लाइए। इन दोनों को सिलबट्टा पर या फिर मिक्सी में डाल कर के पीस लीजिए, हल्का पानी डाल के। 100 ग्राम हम पानी डाल देंगे, करीब हमारे पास आधा किलो मटेरियल तैयार हो जाएगा। अब हमें दूसरी चीज़ कौन सी लेनी है, नोट कर लीजिएगा आप। 50 ग्राम मीठा सोडा, जो हम लोग आम अपने किचन में यूज़ करते हैं, रसोई घर में यूज़ करते हैं, हम लोग खाते हैं, 50 ग्राम मीठा सोडा लेकर आएंगे। 50 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम मीठा सोडा, 50 ग्राम अजवाइन, दो चीज़ें हो गई। 50 ग्राम काला नमक, जो हल्की सी स्मेल भी देता है, बच्चे बहुत टेस्ट के साथ खाते हैं। 50 ग्राम काला नमक और 25 ग्राम हींग। ये चार चीज़ें ले आइए। इन चारों चीज़ों को पीस लीजिए महीन करके, खूब अच्छी तरीक़ा से महीन करके पीस लीजिए। पीसने के बाद में जो हमने जामुन का लिक्विड तैयार किया है, 400 ग्राम जामुन और कुंदरू का लिक्विड तैयार किया है, उसमें ये मिक्स कर दीजिए। अब खिलाने की भी विधि बताए दे रहा हूँ। इसकी जो इतना मटेरियल तैयार हुआ है भाई साहब, ये करीब करीब हमारी तीन खुराक हुई है जानवर के लिए, तीन खुराक। 400 ग्राम ही मटेरियल हो गया और 200 ग्राम के करीब 600 ग्राम मटेरियल लगभग हो रहा है और कुछ मात्रा में पानी मिलाएंगे, साढ़े सात सौ ग्राम करीब हो जाएगा। और हम पिलाना चाहते हैं नाल वगैरह से अपने पशु को, तो हम उसमें पानी की मात्रा थोड़ी अधिक बढ़ा देंगे, एक लीटर कर लेंगे। एक लीटर में हम चार खुराक तैयार कर लेंगे। दो खुराक सुबह को हमें नाल से पिला देनी है, एक एक यानी कि 200 एम एल जो है, दो सौ ढाई सौ एम एल सुबह को हमें पिला देना है, दो सौ ढाई सौ एम एल शाम को पिला देना। इसी प्रकार से दूसरे दिन भी आप दो सौ, दो सौ, ढाई ढाई सौ एम एल दो बार में पिला दीजिएगा। आपके पशु को, आपकी गाय को किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होगी, लिवर से संबंधित, पेट से संबंधित, अपच से संबंधित, या भूख नहीं लगती है, वो किसी प्रकार से भूख नहीं लगती है, कुल मिलाकर के वो फुल पेट चारा खाने लगेगा और चारा खाने लगेगा खूब अच्छी तरीके से, तो फिर वो दूध भी अधिक देगा, अधिक उत्पादन देगा। आज की इतनी छोटी सी जानकारी थी किसान भाइयों, शायद आपको पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो इस छोटे भाई का channel VP cow lover channel ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे मैं अगली बार और भी यानी कि वनस्पतियाँ लेकर आऊँगा और हमारी गायों और भैंसों की अन्य बीमारियाँ, उन पर समाधान उनका कैसे किया जाता वो भी बताऊँगा और अन्य किसान भाइयों का भला होगा। यदि आप हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते हैं तो अन्य भाइयों तक ये सूचना पहुंचेगी। जो दवाइयों पर हज़ारों रुपए हमारे गरीब किसान खर्च कर रहे हैं वो नहीं करना पड़ेगा, कम पैसे में आपका अच्छी तरीके से समाधान हो जाए, पूर्ण समाधान हो जाएगा। तो इसी वीडियो के साथ में आप लोगों से विदा चाहूँगा, लेकिन उससे पहले किसी भी वक्त 24 घंटे आपके पशु में किसी प्रकार की परेशानी होती है तो आप 24 घंटे मुझसे कॉल कर सकते हैं और परामर्श ले सकते हैं। उसके लिए नंबर है हमारा सत्तानवे साठ इकहत्तर पैंतीस चालीस। नंबर कितना? सत्तानवे साठ इकहत्तर पैंतीस चालीस। इस नंबर पर आप 24 घंटे कॉल कर सकते हैं और अपने पशु, गाय, भैंस किसी के लिए भी परामर्श ले सकते हैं। आपको उचित परामर्श मिलेगा, जिससे हमारे किसान भाई पहले से ही बर्बाद हैं और पशुओं के इलाज पर अधिक बर्बाद ना हो। इसी के साथ मैं विदा चाहूँगा। जय राम जी की।